Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. So जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं पास्ट कपल ऑफ डेज से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर रहा, तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि मुझे वैक्सीन लगी थी एंड उसकी वजह से एक whole body pain and fever था, तो मैंने सोचा मार्केट से कुछ टाइम के लिए ऑफ ले लेना चाहिए एंड अपने आप को पहले बेटर कर लेना चाहिए। सो गाइस, अब मैं थोड़ा बहुत ठीक हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए वीडियो बनाई जाए एंड इसी के साथ मैं दो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स लेकर आने वाला हूँ। यस गाइस, पहला अनाउंसमेंट है कि जैसा आप लोगों को पता, जो मैंने लास्ट वीडियो अपलोड करी थी यूट्यूब के अंदर, वहां पर मैंने आप लोगों को बताया था, एक हम लोगों ने पोल क्रिएट करा था कि हम लोग क्या प्री मार्केट लाइव सेशन भी करें यूट्यूब के अंदर, क्या हम लोग अराउंड 8:40 जब मार्केट नहीं ओपन होती है हम लोग यूट्यूब पे लाइव आए एंड आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, स्ट्रक्चर को समझे कि कैसे मार्केट वर्क करती है, ये सारी चीज़ें क्या हम लोग करें। सो आपके पोल में बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स हमें देखने को मिला। एंड येस गाइस, अब 5 दिन मार्केट ओपन होती है तो 3 दिन मैं यूट्यूब के अंदर लाइव आऊँगा अराउंड 8:40 AM market खुलने से पहले एंड मार्केट खुलने तक आप लोगों के साथ रहा जाएगा, यानी कि 9:30 तक आप लोगों के साथ रहा जाएगा। यस गाइस, टोटल हम लोग 40 मिनट्स का सेशन रखेंगे, 40 टू 50 मिनट्स का सेशन रखेंगे मॉर्निंग में एंड 3 डेज अ वीक होगा, ठीक है। सो प्लीज़ आप लोग रेडी रहिएगा, कल सुबह मंडे मॉर्निंग पे हम लोग आप लोगों को मिलेंगे यूट्यूब पे लाइव अराउंड 8:40 AM पे। एंड दूसरी अनाउंसमेंट मैं आप लोगों के साथ करना चाहूँगा, तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग हर मंथ एक trading प्लेटफॉर्म लेकर आते हैं जहां पर हम आप लोगों को स्विंग ट्रेड्स प्रोवाइड करवाते हैं अपने प्राइवेट Telegram चैनल पे एंड वेरियस अदर थिंग्स भी प्रोवाइड करवाते हैं। सो वो हमारा जून वाला जो प्रोग्राम है वो दोबारा स्टार्ट होने वाला है अराउंड सेवेंथ ऑफ जून से। सो हम लोगों ने अभी मेंबरशिप प्रोग्राम लेना स्टार्ट कर दिया है। So if you are all interested आप हमें बता सकते हैं। नीचे आप लोगों को एक WhatsApp Number दिखेगा, आपको उस WhatsApp Number पर हमें मैसेज भेजना है, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। प्लस आप लोग हमारे Telegram और Instagram को दोनों फॉलो कर सकते हैं, वहाँ ऑलरेडी मैंने सारा का डिटेल्ड स्ट्रक्चर पोस्ट कर रखा है, क्या क्या प्रोवाइड करवाया जाएगा, कौन से कौन से प्लान्स हैं, क्या क्या स्ट्रक्चर है, सब कुछ आप देख सकते हैं, उसके बाद अपना डिसीजन ले सकते हैं। सो चलिए बढ़ते हैं अपनी मार्केट एनालिसिस वीडियो पे और चेक करते हैं कि कल मंडे मॉर्निंग को हम लोग कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं एंड निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग अपने trading सेटअप की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ एक इंट्राडे ट्रेड है जिसका नाम है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक आप लोगों को एक इंट्राडे ट्रेड के थ्रू प्रोवाइड करवाया जा रहा है। स्टॉक की मैं बात करूं तो सबसे पहले करंट प्राइस की बात कर लेते हैं, फिर उसके आगे फर्दर स्टडी करते हैं। करंट प्राइस है इसका अराउंड 730, पॉइंट फाइव जीरो का। सो यहाँ पर आप स्टॉक के करंट प्राइस को याद रख सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अब बात करते हैं पैटर्न्स के ऊपर। सो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने एक टॉप से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है सारे हाइस को कनेक्ट करते हुए। उसका हमें पता चल रहा है क्लियर ब्रेकआउट हमें इस लेवल पे देखने को मिल रहा है। एक क्लियर ब्रेकआउट हमें फ्राइडे के सेशन पे देखने को मिला है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसने एग्जैक्ट अपर लेवल पे ही एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न क्रिएट करा है on a daily time frame. एक ब्रेकआउट के लेवल पे ही, एक ब्रेकआउट ट्रेंड लाइन के लेवल पे एक इसने हेड एंड शोल्डर पैटर्न क्रिएट करा है एंड इसका एक क्लियर ब्रेकआउट इसने दिया है। अब यहाँ पर दो सिनेरियो हमारे लिए बनते हैं। करंट प्राइस पे बाय करना है नहीं, दो सिनेरियो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहला, अगर ये 732 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो आप लोग बाय कर सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ 740। अगर ये 730 के नीचे ही, मतलब 732 के नीचे ही रहता है और नीचे जाना स्टार्ट करता है तो आप लोगों को पेशेंसली वेट करना है। क्यों? 15 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं तो हम लोग 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि कहाँ तक ये रीटेस्ट या रिट्रेसमेंट ले सकता है, ठीक है। सो अगर आप देखेंगे, मैं एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट आप लोगों के लिए ड्रॉ करता हूँ फ्रॉम बॉटम टू टॉप, तो यहाँ पर मुझे देख रहा है कि 38 एंड 50% तक एक ये स्टॉक आ सकता है। तो ऑलमोस्ट मैं एक ये रेंज आप लोगों के लिए डेवलप करके रख देता हूँ। ये एक रेंज है, यहाँ तक पर्टिकुलर स्टॉक आ सकता है। सो अगर ये रिटेस्ट देने आता है अराउंड 726 से लेके 724 के आसपास तक का, और यहाँ से अगर रिवर्स करता है तो आप लोग एक बाइंग सेटअप एक्सिस बैंक के अंदर जनरेट कर सकते हैं। हमारा पहला टारगेट होगा जो टॉप है एंड हमारा सेकंड टारगेट होगा जो 740 रुपीज का लेवल जो मैंने आप लोगों को सजेस्ट करा है, ठीक है। Let's move to our next stock. जो हमारा नेक्स्ट स्टॉक है वो पर्टिकुलर है एवर रेडी। एवर रेडी आप लोगों को याद होगा कि ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक मैंने बहुत टाइम पहले आप लोगों को सजेस्ट भी करा था कि आप लोग बाय कर सकते हैं एंड मैंने पर्सनली खुद भी बाय पोजीशन इसमें इनिशिएट करके रखी हुई थी। यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरा स्टॉप लॉस हिट होने ही वाला था एंड आई होप वो बच गया, बिल्कुल बहुत ईजिली वो बच गया। एंड उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर एक शार्प अप मूव इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर देखने को मिली है, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने एक वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर होता है वो यूज करना चाहूंगा और आपको बताना चाहूंगा सबसे ज्यादा हाई रेजिस्टेंस किधर हमें फेस करने को मिल रहा है इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, ठीक है। एंड उसको ब्रेक करा है या नहीं करा है वो सारी बातें करेंगे वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर के थ्रू। तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे मैंने वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर आप लोगों के साथ ड्रॉ करा हुआ है एंड ये हमें जो पर्टिकुलर बता रहा है, देखिए ये एक जोन मैंने क्रिएट करा हुआ है आपके सामने, ये वाला जोन एग्जैक्ट इस जोन में मल्टीपल वॉल्यूम्स ट्रेडेड है एंड यहीं पर एक सबसे ज़्यादा मेजर रेजिस्टेंस था जिसके ऊपर इसे निकलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। अगर आप यहाँ पर क्लियरली खुद भी देख पा रहे होंगे कि इसके ऊपर जाने की इसने कोशिश करी इस लेवल पे बट नहीं जा पाया, गैप ओपन हुआ, दोबारा नीचे आ गया। सेकेंड टाइम ट्राई करा, थर्ड टाइम ट्राई करा, फोर्थ टाइम ट्राई करा, नहीं कर पाया। अब यह आया फिफ्थ टाइम ट्राई करने। अगर इसका कल एक ब्रेकआउट होता है तो एक अच्छे लेवल्स हम लोगों को देखने को इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर मिल सकते हैं।
करंट प्राइस की बात करूँ तो वो भी current price ever ready industries का ट्रेड कर रहा है थ्री जीरो एट रुपीज़ के पास। अगर ये 310 का लेवल ब्रेकआउट देता है तो ही हम लोग बाय करेंगे। एंड यहाँ पे जो मेरे टारगेट्स होंगे वो होंगे अराउंड अराउंड 317, 318 तक के टारगेट्स। बट अगर आप इसे होल्ड कर रख सकते हैं तो 330 तक के टारगेट्स भी बहुत ईजिली जा सकते हैं within a couple of days. तो स्टॉक को मत भूलेगा, ये मुझे लगता है कि अब अच्छे रिटर्न्स दे सकता है अगर ये 310 के ऊपर निकल जाता है तभी, ठीक है। सो स्टॉक को हम लोग वॉच करके रख सकते हैं। Let's move to our next stock. Next stock is H D F C bank. H D F C bank को हम लोग चेक कर लेते हैं कि वो कैसा परफॉर्म कर रहा है। सो, यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसने एक सिमेट्रिकल, इसने एक पैटर्न बनाया था, एक सिंपल सिमेट्रिकल पैटर्न क्रिएट करा था। ये देख रहे हैं आप लोग, इस पैटर्न पे हम लोग ने देखा इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट देखने के बाद इसने एक रीटेस्ट करा अपने एग्जैक्ट ट्रेंड लाइन पे। ट्रेंड लाइन पर रीटेस्ट करने के बाद ये स्टॉक दोबारा ऊपर गया है। ऊपर जाने के बाद अगर हम लोग अब बात करें कि ये स्टॉक कैसा परफॉर्म कर सकता है तो आप लोग देखेंगे, देखिए एग्जैक्ट इस लेवल पर रेजिस्टेंस आपको फेस करने को दिख रहा होगा। एक इधर देखने को मिल रहा है, सेकेंड टाइम इधर एंड थर्ड टाइम दोबारा इधर ये अप्रोच करा है। तो हमें करना क्या है, हमें क्या करंट लेवल्स पे ही बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर लेनी है? नहीं, हमें थोड़ा वेट करना है कि इस लेवल के ऊपर ये जैसे ही निकलता है हम लोग एक फ्रेश बाय पोजीशन लेकर चल सकते हैं। करंट प्राइस की मैं बात करूं तो वो भी ट्रेड कर रहा है फोर्टीन नाइन्टी सेवन रुपीज़ पे। हमें बाय करना है जब ये अपना 1504 के लेवल के ऊपर निकलेगा। 1500 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, बट एक अप मूव देने के बाद दोबारा नीचे आ सकता है, क्योंकि वहां पर अगर शायद कॉल राइटर्स होंगे तो वहां पर ये दोबारा नीचे आ सकता है। तो इसीलिए हम लोग 1504 के ऊपर ही एक बाइंग सेटअप जनरेट करेंगे। अब बात करते हैं सर टारगेट्स क्या होंगे, तो उसके लिए मैं आप लोगों को वन आवर के टाइम फ्रेम पे लेकर जाना चाहूंगा। एंड वन आवर के टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर टारगेट्स क्या बन सकते हैं। अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर आप लोगों को ये क्लियर दिख रहा होगा कि एक जिगजैग फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रही है। ये देख रहे हैं, ये वाली फॉर्मेशन देखने को मिल रही है। तो मुझे लगता है ये प्रॉबेबली यहाँ तक जा सकता है। तो मैं इसके लिए आपको एक बार रिमूव करके दिखा देता हूँ। ये देखिए क्या हुआ इसके अंदर, मैं आप लोगों को डिटेल्स में समझाता हूँ। ये एक इंपल्स मूव आई, स्टॉक ने एक बार रिट्रेसमेंट लिया एंड उसके बाद एक इंपल्स मूव दोबारा स्टार्ट हो रही है। सो, अगर हमें हायर लेवल्स के टारगेट्स को फाइंड करना है, सो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल। तो यहाँ पर मैंने फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल क्रिएट करा हुआ है जो मुझे बता रहा है कि जो टारगेट्स आ रहे हैं वो ऑलमोस्ट 1530 टू 1540 रुपीस के आ रहे हैं, जो विद इन अ डे और अ टू डेज के अंदर अंदर आपके टारगेट्स अचीव कर सकती है। या तो आप इसे बीटीएसटी भी कल के trading सेशन में लेकर जा सकते हैं, या फिर कल इंट्राडे के अंदर भी थर्टी फोर्टी पॉइंट्स की रैली स्टॉक कर सकता है। सो इसको अपने थ्रू उस तरीके से आप देख सकते हैं। सो ये भी हमारा Intraday stock है। बाइंग करना है आप लोगों को 1504 के ऊपर। फर्स्ट टारगेट होगा 1520, सेकंड टारगेट होगा 1530 टू 1540 रुपीस का, ठीक है। Let's move to our next stock जो कि हमारा होगा एक स्विंग ट्रेड जिसका नाम है एनटीपीसी।
एनटीपीसी पे मुझे लग रहा है अब एक बाइंग आना स्टार्ट होने वाली है, तो मैं आप लोगों के साथ सोचा शेयर कर देता हूं। यहां पर अगर आप देखेंगे हमने एक अपर रेजिस्टेंस से एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा हुआ है, सारे हाई और डॉट्स को कनेक्ट करते हुए हम लोगों ने ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा था एंड प्लस हम लोगों ने एक बॉटम पे एक ट्रेंड लाइन बनाई है एंड इसको भी डॉट से कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है। अगर अब आप इधर फोकस करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा इस पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन का एक वीकली क्लोजिंग हमें देखने को मिला है एग्जैक्ट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज अगर आप देखेंगे, मैं यहाँ पर आप लोगों को और क्लियर वे में दिखाना चाहूंगा, मैं इस ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस को अभी के लिए हटा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि एग्जैक्ट इस लेवल पे, ये देख रहे हैं ब्लैक कलर की लाइन को मैं रेड कर देता हूँ, इस रेड कलर की लाइन पे एग्जैक्ट स्टॉक आया था एंड यहाँ से एक शार्प फॉल आई थी, दोबारा रिकवर करा, रिकवर करने के बाद वीकली क्लोजिंग इसके ऊपर देखने को मिली। नेक्स्ट कैंडल भी इस वीकली क्लोजिंग के ऊपर या ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर देखने को मिली है। I think it's a very good sign. यहाँ से अब एक रैली हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 130 से 140 तक स्टॉक जा सकता है within a couple of weeks. तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली आप रख सकते हैं। Let's think of daily time frame. Daily time frame पे अगर हम लोग चेक करते हैं तो डेली टाइम फ्रेम पे हम लोगों को एक छोटा सा हर्डल दिख रहा है और वो है अराउंड, अराउंड 115 रुपीस के लेवल पे। स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है, इसका करंट प्राइस है 113 रुपीस का, दो रुपये ऊपर इसका एक मेजर रेजिस्टेंस है जो मुझे लगता है कि breakout within a couple of days दे सकता है। मतलब कल के trading सेशन के अंदर ये स्टॉक एक ब्रेकआउट दे सकता है। अगर आप देखेंगे तो ये देख रहे हैं आप, ये देखिए इसने एक सिंपल एक रेजिस्टेंस, एक पेनेंट पैटर्न का एक ब्रेकआउट दिया है। एक पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट देने के बाद इसने ऊपर की तरफ अप मूव स्टार्ट करी है। अब क्या करना है, अब हम लोगों को वेट करना है। अगर आप लोगों को बाइंग बनानी है, सेफ ट्रेडर्स को बाइंग बनानी है तो ये रेंज के ऊपर एक क्लोजिंग मिलने दीजिए तो आप लोग बाय बनाइएगा। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप लोग वेट नहीं कर सकते तो आप लोग अगर 100 स्टॉक्स बाय करते हैं तो 50 स्टॉक्स आप लोग बाय कर लेना जब 113.5 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, 113.5 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो आप 50 क्वांटिटीज ले सकते हैं एंड अगर 115 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो एक 50 क्वांटिटीज आप और ले सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपका एक एवरेज एक सौ चौदह रुपए के आसपास बैठ जाएगा और वहां पर फिर आप लोग बहुत इजीली ट्रेड करके ऊपर चल सकते हैं। I hope आप लोग समझ गए होंगे। और इसका जो स्टॉप लॉस है, इसका स्टॉप लॉस मैं आप लोगों को बता देता हूं क्या है। इसका स्टॉप लॉस है 108 रुपीस का, 108 रुपए का इसका स्टॉप लॉस है, बहुत पास है इसका स्टॉप लॉस एंड इसके टारगेट्स बहुत ज्यादा हायर है। सो इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर आप डेफिनेटली रख सकते हैं। Let's move to our next stock, that is India Mart. India Mart भी आप लोगों को मैं बाय करने की सलाह दे रहा हूं। यहां पर अगर आप लोग देखेंगे इस पर्टिकुलर स्टॉक पे मैंने आप लोगों को एक बार ट्रेड दिया था अपने लाइव मार्केट सेशन के अंदर, जब हम लोग 2 बजे लाइव आए थे यूट्यूब के अंदर। ये स्टॉक ने भी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को मेंटेन करके रखा है। अगर आप यहाँ देख पा रहे होंगे, यस, अगर आप यहाँ देख रहे होंगे तो इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को भी क्रिएट करा हुआ है। मैं आप लोगों को शो करके दिखाता हूँ, ठीक है, जस्ट वॉच।
ये देखिए, इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को क्रिएट करा हुआ है एंड इसका एक क्लियर ब्रेकआउट हम लोगों को इस लेवल पे देखने को मिल सकता है। अब हमें करना क्या है, अभी करंट प्राइस की मैं बात करूं इंडिया मार्ट की तो वो ट्रेड कर रहा है seventy six seventy four point eighty five. Yes guys, seventy six hundred seventy four rupees के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। हमें बाय कहाँ करना, हमारा एक परफेक्ट बाय सेटअप कहाँ बन सकता है, seventy seven hundred ten rupees के ऊपर, सेवन सेवन वन जीरो के ऊपर जब ये निकलना स्टार्ट करेगा हम लोग एक बाइंग करके चल सकते हैं। मेरा पहला टारगेट एट थाउजेंड रुपीज़ का according to Fibonacci retracement and next target eight thousand four hundred rupees का है अकॉर्डिंग टू फिबोनाची रिट्रेसमेंट। आप देखेंगे एक शार्प फॉल हम लोगों को, अ, अराउंड नाइन थाउजेंड से ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक देखने को मिली। उसके बाद इसने रिकवरी करी है ना, ब्रेकआउट की तैयारी ये स्टॉक कर रहा है। अगर मैं बात करूं आरएसआई की तो आरएसआई अभी ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा, फिफ्टी रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। मेरे अकॉर्डिंग सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर ही मेरे लिए एक फ्रेश ब्रेकआउट आता है, बट मुझे लगता है अगर ये स्टॉक निकल गया कल के trading सेशन पे और मैंने आपको नहीं बताया तो यहाँ पर हम लोग इसे अपॉर्चुनिटी को मिस कर देंगे। इस स्टॉक को हमें बाय कर सकते हैं अराउंड सेवेंटी सेवन टेन के ऊपर, eight thousand and eight thousand four hundred rupees का लेवल है जो within a couple of weeks आप लोगों को देखने को मिल सकता है। Thank you so much guys, आप लोगों ने ये स्टॉक्स को ध्यान से देखा होगा। Let's move to Nifty and Bank Nifty analysis. Nifty को चेक कर लेते हैं एक बार। निफ्टी पे अगर आप लोग देखेंगे तो निफ्टी पे सबसे पहले आप लोग देखिएगा एक रेंज था, एक फ्लैग पैटर्न है, ये देख रहे हैं एक शार्प अप मूव आई, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा, इसका इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद it gave a retest and it started to move back up again. So इसने एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का एक ब्रेकआउट दिया है। प्लस अगर आप देखेंगे it's continuously making higher highs and higher lows. So यहाँ पर हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप यहाँ से इंडेक्स और ऊंचा जा सकता है और बहुत ऊपर जा सकता है। करंट प्राइस की मैं बात करूं तो वो ट्रेड कर रहा है fifteen thousand one seventy five rupees पे। जो मेरे टारगेट्स निकल के आ रहे हैं, first target is all time high जो कि फिफ्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट है, एंड मेरा नेक्स्ट टारगेट है अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का टारगेट, जो मुझे लगता है within a couple of two months आराम से ईजिली आ सकता है। इस मंथ के अंदर अंदर मुझे लगता है साढ़े साढ़े सोलह हज़ार, सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक के टारगेट्स भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं निफ्टी इंडेक्स के अंदर अंदर। सो प्लीज़ ये मुझे लगता है स्टॉक अब ये इंडेक्स बुलिश हो गया। So every dip is a very good buy in indexes, ठीक है। सो यहाँ पर हमें कल क्या करना है, कल मुझे लगता है कि शायद एक dip they, not in the dip, मतलब एक इनसाइड कैंडल फॉर्म करे, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करे, एंड उसके बाद एक हम लोग कल परसों के trading सेशन पे एक ब्रेकआउट देखें। हो सकता है कल पे ये गैप अप खुल के ऊपर जाना स्टार्ट कर सकता है, तो दोनों अपॉर्चुनिटीज बन सकती है, हम लोग दोनों पे पेशेंसली रुक सकते हैं। अगर ये कल गैप अप खुलता है, मतलब अगर हम लोग देखते हैं पंद्रह हज़ार दो सौ के आसपास खुलता है और कंटिन्यूसली एक मिनट की कैंडल अगर ऊपर जा रही होती है, yes we can go for a buy. But अगर ये नीचे आ रहा होता है तो वहां पर हम लोग पेशेंसली वेट करेंगे। नीचे अगर आ रहा होता है तो यानी कि हम लोग समझ जाएंगे मार्केट आज एक साइडवेज रह सकती है, साइडवेज टू बुलिश, बियरिश नहीं होगी, साइडवेज टू बुलिश मार्केट रह सकती है। सो उसके अकॉर्डिंग हम लोग पेशेंसली वेट कर सकते हैं एक क्लियर ब्रेकआउट का।
आई होप आप लोग समझ गए होंगे। Let's move to Bank Nifty. Bank Nifty भी हम लोग एक बार स्टडी कर लेते हैं। बैंक निफ्टी ने भी एक क्लियर ब्रेकआउट देख सकते हैं, एग्जैक्ट इस लेवल पे दिया, एक ट्रायंगल पैटर्न का एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद देख सकते हैं इसने retest current started to move back up again. So यहाँ पर एक छोटा सा माइनर हर्डल है। करंट प्राइस की मैं बात करूँ थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है, एक माइनर हर्डल है सिक्सटी पॉइंट्स रुपीज़ ऊपर। सो माइनर हर्डल है thirty four thousand six hundred and sixty rupees पे। जैसे ही वो लेवल एक ब्रेक हो जाता है हम लोगों को एक शार्प अप मूव देखने को मिल सकती है। तो इस पर्टिकुलर इंडेक्स को भी अपने प्रीवियस हाइस की तरफ लेकर जा सकता है जो कि thirty seven thousand two hundred rupees के आसपास तक का है। सो पेशेंसली आप लोग वेट कर सकते हैं। आई थिंक दोनों इंडेक्सेस बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। मार्केट कल शायद साइडवेज टू अप ट्रेंड रह सकती है, तो आप लोग उस बेसिस पे अपनी पोजीशंस को लेकर चल सकते हैं। Thank you guys for listening to me, for listening this whole video. आपको याद होना चाहिए कि मैंने दो अनाउंसमेंट्स आपके सामने करी थी कि कल हम लोग मंडे मॉर्निंग भी लाइव आने वाले हैं यूट्यूब पे around eight forty. So please everyone be ready, जिन लोगों ने भी लाइक करा था कि पोल पे या आप लोग इंटरेस्टेड हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि हम लोग जून का दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं, तो अगर आप लोगों ने Telegram चैनल हमारा ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन करिए, वहाँ पर आप लोगों को डिटेल स्ट्रक्चर मिल जाएगा कि हम लोग क्या प्रोवाइड करवा रहे हैं, हमारे क्या प्लान्स हैं, एंड उसके थ्रू नीचे दिए हुए WhatsApp Number पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So guys, thank you so much. Bye bye guys, have a good day.